This video is brought to you by 5paisa.com. Download the app now.
नमस्कार, आप देख रहे हैं बस तक, मैं हूँ आपके साथ रोहित कौशिक। शेयर बाजार आज ऐतिहासिक ऊंचाई पर बंद हुआ है। पहली बार ऐसा हुआ है जब निफ्टी की क्लोजिंग 15,900 के पार हुई है। निफ्टी तेजी से 16,000 के आंकड़े की ओर बढ़ रहा है। आज बाजार में चौतरफा खरीदारी का माहौल रहा। शुरुआत से ही बुल बाजार पर हावी रहे। सेंसेक्स 255 अंकों के उछाल के साथ तिरपन हजार एक सौ उनसठ पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी छियासठ पॉइंट बढ़कर 15,920 पर क्लोज हुआ। निफ्टी के 50 शेयरों में से 26 शेयर हरे निशान पर बंद हुए। वहीं सेंसेक्स के 30 में से 17 शेयर उछाल के साथ बंद हुए। बाजार को रियल्टी, आईटी और बैंक इंडेक्स में मजबूती का सपोर्ट मिला है। निफ्टी आईटी में सवा चार फीसदी का उछाल आया है, जबकि एनर्जी, ऑटो और मीडिया शेयरों में कमजोरी देखी गई है। दूसरी ओर जोमैटो के आईपीओ को शानदार रिस्पांस मिल रहा है। दूसरे दिन रिटेल निवेशकों के लिए रिजर्व हिस्सा करीब पौने पांच गुना सब्सक्राइब हो चुका है। क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स का हिस्सा सात गुना भर चुका है। कल जोमैटो के आईपीओ के लिए अप्लाई करने का आखिरी दिन है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अब आईपीओ के लिए अप्लाई करना आसान हो गया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है 5paisa app का, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं और फ्री में डीमेट अकाउंट बना सकते हैं, वो भी सिर्फ पांच मिनट में। और 5paisa app पर जाकर ट्रेडिंग के बारे में काफी कुछ सीख भी सकते हैं, तो अभी डाउनलोड करें। तेजड़ियों की खरीदारी से बाजार ज्यादातर समय ऊपरी लेवल पर बना रहा। दोपहर बाद सत्र में बाजार सीमित दायरे में रहा। सबसे ज्यादा बढ़ने वाले शेयरों में HCL Tech, Larsen, Tech Mahindra, Wipro, Hindalco शामिल रहे। वहीं गिरने वाले शेयरों में ONGC, Eicher Motors, Coal India, Bharti Airtel और एमएनएम शामिल रहे। इसमें पिछले चार सेशन से हायर हाई और हायर लो का पैटर्न बना रहा। जानकारों के मुताबिक निफ्टी 16,200 तक जा सकता है, जबकि गिरावट की सूरत में निफ्टी को 15,800 पर सपोर्ट मिल रहा है। यानी कि जब तक निफ्टी 15,800 का स्तर नहीं तोड़ता, गहरी गिरावट की गुंजाइश कम ही है। जानकार मानते हैं कि आईटी कंपनियों के शेयरों में अच्छी मजबूती देखी जा सकती है। माइंडट्री और इंफोसिस से अच्छे नतीजों से आईटी इंडेक्स पिछले दो दिन से हरे निशान में बंद हो रहा है। आज तो आईटी शेयर में अच्छी खासी खरीदारी देखने को मिली। बाजार बंद होने के बाद आईटी कंपनी विप्रो का रिजल्ट भी आया। जून तिमाही में सालाना आधार पर विप्रो का मुनाफा तेईस फीसदी बढ़ा है। जून तिमाही में कंपनी को तीन हजार पांच सौ चौसठ करोड़ का मुनाफा हुआ, जबकि पिछले साल समान अवधि में दो हजार आठ सौ छियानवे करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। कंपनी के रेवेन्यू में भी सालाना आधार पर बाईस फीसदी का उछाल आया है। अप्रैल से जून के बीच कंपनी का रेवेन्यू अठारह हजार दो सौ बावन करोड़ रुपए रहा, जबकि पिछले साल पहली तिमाही में ये चौदह हजार नौ करोड़ रुपए था। कुल मिलाकर देखा जाए तो पहली तिमाही के आईटी कंपनियों के नतीजे अच्छे आ रहे हैं। इसकी वजह से बाजार के जानकार आईटी शेयरों में खरीदारी की सलाह दे रहे हैं। वैसे भी इस साल डबल डिजिट ग्रोथ के अनुमान लगाए जा रहे हैं। इसका फायदा शेयर बाजार को भी होगा, इसलिए निवेशक लंबी अवधि के लिए अच्छी कंपनियों में खरीदारी धीरे-धीरे कर सकते हैं। लंबी अवधि के निवेश में नुकसान की गुंजाइश काफी कम हो जाती है। ऐसी ही बिजनेस और शेयर बाजार और आईपीओ से जुड़ी जानकारी के लिए बिज़तक को देखते रहें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। नमस्कार।